नमस्कार फ्रेंड्स, Lalit Kala Gyan में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आपके लिए मैं आर सेट का पेपर लेके आया हूँ, Rajasthan state eligibility eligibility test R set. ठीक है दोस्तों, आर सेट का ये पेपर है जो अभी हुआ है, 2023 का ये पेपर है। और अभी जो पेपर हुआ है ये हम सोल्व करेंगे। इसमें अंदर जैसे सौ क्वेश्चन आए हैं और जो इसका सिलेबस रहा था दोस्तों वो नेट का ही सिलेबस उन्होंने मेंशन किया था, जिसके अंदर डेढ़ सौ क्वेश्चन थे। फिफ्टी जो क्वेश्चन थे वो दोस्तों आपको पता ही है, जीके वगैरह जो कुछ भी आता है वो अलग हो गया। और जो बाकी सौ क्वेश्चन बच गए, हंड्रेड क्वेश्चन, वो आपके फिफ्टी वन से लेकर के वन फिफ्टी तक जो क्वेश्चन होते हैं विजुअल आर्ट के। ठीक है, ये देखिए विजुअल आर्ट यहाँ पे लिखा है, दृश्य कला। तो इसके जो सौ क्वेश्चन आए हैं वो हम अभी सोल्व कर रहे हैं। इसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आए हैं और उनकी आंसर की मैं आपको करवा रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, और जिसने भी आर सेट का एग्जाम दिया है अपना पेपर खोल के बैठ जाएं और उसमें आप मार्क कर लीजिए कौन कौन से क्वेश्चन जो आपके सही हैं। आप अपने रजिस्टर में भी नोट कर सकते हो, आपका पहला क्वेश्चन सही है, दूसरा सही है। बाकी ऑथेंटिक जो आंसर किया दोस्तों वो बाद में आएगी। बाकी अभी जो मैं बता रहा हूँ मेरे वे में जितने क्वेश्चन हैं मैं आपको ऑथेंटिक बताने की कोशिश करूँगा हंड्रेड परसेंट। एक दो क्वेश्चन है जिसको मुझ, मुझे डाउट है, एक या दो क्वेश्चन ही है वो जिसको मैं अभी आगे डिस्कस करूंगा। आगे जितने क्वेश्चन है जिसमें मुझको डाउट है मैं आपको क्लियरली बता दूंगा, बाकी मैं आपको ऑथेंटिक ही बताऊंगा। ठीक है दोस्तों, तो आप अपने हिसाब से आप आकलन कर सकते हो कितने आपके सही जा रहे हैं। बाकी देखते हैं कट ऑफ इसकी कितनी जाती है, आर सेट कितनी कट ऑफ पे रहती है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए शुरू करते हैं। अभी हमारा इसमें फिफ्टी वन यानी कि ये हमारा इसका सब्जेक्ट का पहला क्वेश्चन है, जिसमें पूछा गया कि औपचारिकता का सिद्धांत किसने विकसित किया था। दोस्तों एक चीज़ याद रखना, ये फॉर्मलिज्म है, रूपवाद के प्रवर्तक माने जाते हैं, थ्योरी ऑफ फॉर्मलिज्म जो रोजर फ्राई के द्वारा दी गई है। जिसने ए किया है उसका सही है दोस्तों, इस तरीके से। ठीक है, जिसने ए किया सही है, एक नंबर आप इसमें नोट कर दीजिए, ये आपका सही है। उसके बाद में फिर फिफ्टी टू दूसरा क्वेश्चन ये है, जिसके अंदर बोला है कि मुद्रण कला के संदर्भ में सही कथनों की आपको पहचान करनी है। टाइपोग्राफी, टाइपोग्राफी के बारे में आपको पता होगा, ये अप्लाइड आर्ट से संबंधित है, व्यवहारिक कला से संबंधित है। अप्लाइड आर्ट के क्वेश्चन पूछते हैं क्योंकि नेट के सिलेबस में यही चीज़ें हैं। तो इसके अंदर पूछा गया है कि एक्स ऊंचाई एक अक्षराकृति की आधार रेखा से टोपी की ऊंचाई तक की माप है। ये चीज़ें आपको पता नहीं है तो पता होनी चाहिए। आपने जब जब आप स्कूल में पढ़ते थे आप फोर लाइन वाली एक लेके आते थे बुक, अगर आपको याद है तो फोर लाइन वाली बुक लेके आते थे, जिसमें आप अगर ये बड़ा वाला कैपिटल लेटर में ए लिखना था तो आप यहाँ पे लिखते थे ए, ठीक है। उसके बाद में छोटा ए लिखना होता था तो आप यहाँ लिखते थे। उसके बाद में आपको जी लिखना होता था तो ये वाला जी यहाँ पे लिखते थे। क्या आप ऐसा लिखते थे? बिल्कुल लिखते थे। तो यही है, इसी से ये जो लाइन होती है ना, ये इस लाइन को बोलते हैं डिसेंडर लाइन, इस लाइन को बोलते हैं एसेंडर लाइन, इस लाइन को बोलते हैं बेस लाइन, इस लाइन को बोलते हैं मीन लाइन, तो ये अलग अलग लाइन होती है। ये इतनी जो हाइट होती है इसको बोलते हैं एसेंडर, ये होती है डिसेंडर, सॉरी ये डिसेंडर होती है नीचे वाली, ऊपर वाली एसेंडर होती है। तो ये अलग अलग चीज़ें होती हैं, इनके बारे में आपको पता होना चाहिए। यहाँ से यहाँ ये छोटा एक्स होता है, इसका मतलब ये एक्स हाइट है, ये बड़ा वाला ए है, यहाँ तक की केप हाइट होती है, ये एक्स हाइट होती है। ये अलग अलग चीज़ें हैं। इसमें बोला है कि एक्स ऊंचाई एक्सरा करती, तो एक्स ऊंचाई मतलब इतनी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक। टाइप फेस की आ, क्या लिखा है, आधार रेखा से टोपी की ऊंचाई तक की माप है, ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की माप है, ऐसा बोला है। क्या ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक की माप है, केप हाइट यहाँ तक होती है? बिल्कुल भी नहीं है। तो एक नंबर ऑप्शन क्या बोल रहा है, गलत बोल रहा है। तो ऐसे आपको समझना है। अगर आपने ये चीज़ें आपने पढ़ी होगी तभी आपको पता होगा, अदरवाइज पता नहीं है। फिर भी मैं आपको बता देता हूँ कि इसमें आपका कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है। मैं आपको ऑथेंटिक बताऊँगा तभी मैं ये चीज़ें आपको थोड़ा सा बता रहा हूँ, ताकि आपको ये पता होना चाहिए। इसमें देखिए अगला क्वेश्चन, अगला ऑप्शन ये था दो नंबर, जो कथन तर्क वगैरह है कि लीडिंग एक हॉट मेटल प्रिंटिंग शब्द है, बिल्कुल है, लीडिंग स्पेस होता है जो लीड स्ट्रिप से उत्पन्न होता है, बिल्कुल लीड की एक स्ट्रिप्स होती है जो कैरेक्टर्स टेक्स्ट के बीच में लगाई जाती थी, टेक्स्ट मेजर उनसा उनसे टेक्स्ट मेजर किया जाता था और ये बीच में समान रूप से जगह बनाने के लिए डाले गए थे, यानी कि लीडिंग स्पेस वो होती है दोस्तों। एक लाइन यहाँ पे लिख दी हमने, ये इसमें क्या है अलग अलग ये मेटल के प्रेसिंग लगे जिसमें ये ए है, ये बी है, ये डी है, जैसे कोई नेम बन गया, फिर उसके बीच में यहाँ पे पट्टी डलती थी दोस्तों, इसके बीच में यहाँ पे, फिर नीचे वाली लाइन आती है, इसके बीच में ये जो पट्टी डलती है ना ये वाली, इसको बोलते हैं लीडिंग स्पेस, ये लीड होती है, लीड बोलते हैं इसको, ठीक है। आजकल लीडिंग टेक्स्ट ब्लॉक में टेक्स्ट की पंक्तियों के बीच में जगह को संदर्भित करता है, बिल्कुल सही बात है। तो इसमें एक नंबर गलत है, बाकी दो और तीन क्या है आपका सही हो जाएगा, जिसने भी किया है उसका सही है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आपका ऑप्शन है 53 नंबर क्वेश्चन देखिए, एक रचना में एक कोई आप कोई क्रिएटिविटी कोई काम कर रहे हो, ठीक है, कोई आर्ट बना रहे हो, उसके अंदर रूप है, रंग है और बनावट है, उसके जो दृश्य सामंजस्य और संतुलन को हम दिखा रहे हैं तो वो उसको परिभाषित कैसे करेंगे? हम कहेंगे कि वो तो एकदम संतुलन में है सारी चीज़ें, रंग रूप बनावट ये सारे जो दृश्य हैं वो सामंजस्य और संतुलन है, उसको कैसे हम परिभाषित करेंगे सामंजस्य और संतुलन को, वो हम कहेंगे एकदम बैलेंस में है, एकदम संतुलन में ही है, तो संतुलन ये संतुलन ही होगा। एक जिसमें एक ही है उसका सही है। फिर 54 देख लीजिए, कलकत्ता प्रोग्रेसिव जो ग्रुप है उसका मार्गदर्शक आदर्श वाक्य क्या है कलकत्ता ग्रुप का, वो है कि कला को अंतर्राष्ट्रीय और स्वतंत्र होने का लक्ष्य रखना चाहिए। बिल्कुल ए नंबर ऑप्शन जिसने किया उसका सही है। फिर उसके बाद 55 देख लीजिए, निम्नलिखित को मिलाना है आपको। ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन है वेस्टर्न आर्ट से संबंधित। इसमें बोला है कि उम्बर्तो बोशियानी कौन सी कलाकार कला से संबंधित है, तो पहले आपको एक चीज़, पहले जो भी आता है ना सबसे पहले आप उनको मिला लीजिए। ओब्वियसली पाब्लो पिकासो सबको पता होगा कि घनवाद से संबंधित है, ए में चार कर दीजिए। आप देखिए सॉरी ए में चार नहीं, बी में चार। अब देखिए बी में चार किस किस में आ रहा है, इसमें आ रहा है और इसमें आ रहा है, ठीक है। ये भी कट हो गया हमारा, पहले वाला कट हो गया, दूसरे में भी चार नहीं है बी में, तो ये भी कट हो गया। इसमें बी नहीं है, बी में चार नहीं है, ये दोनों गए। ऑप्शन बच गए हमारे दो। ये होता है निकालना। सबसे पहले आपको ये करना है, जितना भी आता है ना उसके बाद में वो निकालना है आपको। अब देखिए उसके बाद में क्या है, उसके बाद में देखिए ए उम्बर्तो बोशिया ने आपको पता होगा, अगर नहीं पता तो ये भविष्यवादी कलाकार हैं, ठीक है। ए में दो मिला दीजिए, ए में दो, ए में दो इसमें नहीं है तो ये भी खत्म हो गया, तो बच गया कौन, ये वाला। अगस्त रोडिन किस में आएगा, सी में एक, ये प्रभाववादी रोडिन। डेविड स्मिथ क्या है, अमूर्त अभिव्यंजनावादी कलाकार है, तो इसमें जिसने सी किया है उसका सही है। फिफ्टी फाइव में सी, पचपन में सी। अब छप्पन देख लेते हैं, फिफ्टी सिक्स ये एनिमेटेड मूवी है जो ऑस्कर अवार्ड मूवी है, इनको ऑस्कर अवार्ड मिला है। क्या मिला है, ऑस्कर अवार्ड। अब इस मूवी को हमें क्रम में लगाना है। इनसाइड आउट मूवी है दोस्तों, ये मूवी बनी थी दो हज़ार पंद्रह में, दो हज़ार पंद्रह की मूवी है। जूटोपिया मूवी है दो हज़ार सोलह की। ये मूवी मैंने सारी की सारी देखी है, एनिमेटेड मूवी मैंने देखी है क्योंकि ऑस्कर अवार्ड मूवी है, बहुत ही शानदार मूवी है। इनके करेक्टर आप देखो बहुत शानदार लगेगी आपको, देखना चाहिए। जो बोलते हैं कि ये एनिमेटेड मूवी है, ये बच्चों की मूवी है, दोस्तों ये बच्चों की मूवी होती है, ठीक है, लेकिन ये मूवी आप देखो एक बार, इनकी स्टोरी समझो आप, इतनी शानदार मूवी है, आप देखोगे इनको। एक मूवी अगर आप जूटोपिया भी देख लोगे ना तो इनसाइड आउट भी देखोगे। एक रेंगो मूवी है, वो भी आपने देखी होगी, रेंगो, ये मूवी देखना बहुत ही शानदार मूवी है, हिंदी डब्ड मूवी देखना आप रेंगो, ठीक है। अब यहाँ पे मैं बता रहा हूँ कि इनसाइड आउट दो हज़ार पंद्रह, जूटोपिया दो हज़ार सोलह, टॉय स्टोरी फोर दो हज़ार उन्नीस और एनकेंटो जो मूवी है दो हज़ार इक्कीस में भी बनी थी। तो ये हमारा इसका क्रम हो जाएगा ए, जिसने ए किया है उसका सही है। फिफ्टी सिक्स में ए, फिफ्टी सेवन में ये है जैन धर्म में हथेली पर पहिए के साथ हाथ, ये किसका प्रतीक है, ये अहिंसा का प्रतीक है, जिसने ए किया है उसका सही है। फिफ्टी सेवन में ए। उसके बाद में नेक्स्ट है फिफ्टी एट कि बौद्ध धर्म के हीनयान मत में बुद्ध के मूल उपदेश के अनुयायी शामिल हैं हीनयान में, और यह काफ़ी हद तक रूढ़िवादी मत है, बिल्कुल। स्थाविरवाद और थेरवाद इसके उप संप्रदाय में से एक है, बिल्कुल सही है। उसके बाद में बौद्ध धर्म का महायान मत अधिक उदार और बुद्ध प्रकृति के बोधिसत्वों और बुद्ध की सर्वज्ञता में विश्वास करता है महायान, बिल्कुल। वे बुद्ध की मूर्ति पूजा में विश्वास करते हैं, बिल्कुल सही बात है। वज्रयान को इसके उप संप्रदाय में एक माना जाता है, बिल्कुल दोनों के दोनों कथन सही है। कथन एक और कथन दो सही है, जिसने बी किया उसका सही है।
58 में बी सही। उसके बाद में 59 देख लेते हैं, रेमब्रांट की प्रसिद्ध कृति है the three crosses, the three crosses या Christ of crucifies between the two thieves. The three crosses, देखिए the three crosses, Christ crucified between the two thieves. ये बोला है कि रेमब्रांट की ये प्रसिद्ध कृति है, ये कौन से स्टाइल में बनी है, एनग्रेविंग में है, शिला मुद्रण, लिथोग्राफी है या वुडकट है। देखिए रेमब्रांट ड्राई पॉइंट करते हैं, क्या करते हैं, ड्राई पॉइंट, तो एचिंग भी करते हैं, ड्राई पॉइंट करते हैं, तो इसमें क्या है, ड्राई पॉइंट दिया है तो ड्राई पॉइंट सही होगा, ठीक है। तो ये ड्राई पॉइंट में काम किया, जिसने ए किया है 59 में ए सही है। 60 में आते हैं, हाँ ये जो कृति है द थ्री क्रोसेस, ये मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार देख लीजिए ताकि आपको पता भी चले। ये आपको नज़र आ रही है फोटो दोस्तों, ये ड्राई पॉइंट किया हुआ, देखिए ध्यान से देखिए, इसमें थ्री क्रॉसेज आपको नज़र आ रहे होंगे, एक तो ये रहा, दूसरा ये रहा और तीसरा ये रहा। दूसरा आपको दिखाई दे रहा होगा, देखिए ये, ये और ये और ये ऊपर वाला, ठीक है, ये तीन हो गए, एक दो और तीन। ये रेमब्रांट के द्वारा बनाया गया ड्राई पॉइंट है, ध्यान से देख लीजिए, ठीक है। ये देखिए नीचे इस तरीके का कुल दृश्य इसमें दिखाया गया है। ये यहाँ पे सिग्नेचर है इनके, रेमब्रांट आपको नज़र आ रहे होंगे, यहाँ पे ये रहे रेमब्रांट के सिग्नेचर। तो ये ड्राई पॉइंट किया हुआ है, द थ्री क्रॉसेस है रेमब्रांट की कृति। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, तो इसमें क्या हो जाएगा आपका ड्राई पॉइंट ए, ये जिसने किया उसका सही है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, थ्योरी द ध्वनि। ये देखिए ध्वनि का सिद्धांत किसने दिया है, ध्वनि का सिद्धांत दिया है आनंदवर्धन ने। 60 में डी, 60 में जिसने डी किया उसका सही है आनंदवर्धन, ध्वनि सिद्धांत। उसके बाद में ये जो है किससे संबंधित है, एस्थेटिक, सौंदर्य शास्त्र में ये ऐसा क्वेश्चन देखने को मिलेगा आपको। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए 61, जब मुद्रण प्रक्रिया में रंग वर्णक का उपयोग करके या मुद्रण स्याही या रंगों के माध्यम से रंगों को मिलाया जाता है तो किस विधि का उपयोग किया जाता है, किस विधि का उपयोग किया जाता है। इसमें है घटाव रंग विधि, इंग्लिश में कहते हैं सब्सट्रैक्टिव कलर मेथड, ये काम में ली जाती है। कौन सी विधि, सब्सट्रैक्टिव कलर मेथड, इंग्लिश में आप याद कर लीजिए, ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा, ठीक है। सब्सट्रैक्टिव कलर मेथड काम में लिया जाता है, जिसको हिंदी में घटाव रंग विधि लिखा है, ठीक है। ये जिसने किया उसका सही है। 61 के बाद में आते हैं हम 62 पे। निम्नलिखित अक्षराकृति और उनसे संबंधित डिजाइनरों को सम्मिलित करना है। आपको पता होना चाहिए फ्यूचर डिजाइन किसने किया है, ठीक है, यूनिवर्सल डिजाइन किसने किया है, हेल्वेटिका किसने किया है। तो इसमें आपका क्या हो जाएगा, 62 में डी होगा, क्योंकि इसमें देखिए अगर आपको एक भी पता है ना तो ऑटोमेटिकली धीरे धीरे आपको, आप कम से कम दो ऑप्शन पे तो पहुंच ही जाते हो। जैसे हेल्वेटिका किसका है, मैक्स मेदिंगर का, किसका है? मैक्स मेदिंगर। तो तीन में दो देखिए किस किस में है, तीन में दो इसी में है, तो ये आपका सही हो गया। बस आपको एक भी बताया ना तो भी सही हो जाएगा, ठीक है। तो जिसने डी किया है सिक्सटी टू में उसका सही है। बाकी आप है ना ये भी याद कर लेना, क्योंकि अगर आप नेक्स्ट नेट का क्वेश्चन दोगे तो इसमें यही क्वेश्चन देखने को मिलते हैं आपको, ठीक है। फिर सिक्सटी थ्री पे आते हैं, एलोरा की गुफाएं इंद्र सभा बत्तीस नंबर गुफा और तैंतीस नंबर थर्टी थ्री जगन्नाथ गुफा किस धर्म से संबंधित है? देखिए ये गलती कर देते हैं कि इंद्र सभा इंद्र भगवान है, जगन्नाथ सभा ये तो नहीं समझ में आ रहा, फिर भी ये इंद्र भगवान है तो ये कौन से हो गए? हिंदू देवता हो गए, हिंदू धर्म से संबंधित नहीं है, ऐसा कुछ भी नहीं है। आपको पता होनी चाहिए एलोरा में कित, कुल कितनी गुफाएं हैं? थर्टी फोर हैं, ठीक है, जिसमें से एक से लेकर के बारह यानी कुल बारह गुफाएं हिंदू धर्म से संबंधित है। हिंदू धर्म से संबंधित एक से बारह है, ठीक है, एक से बारह, बारह गुफाएं। फिर उसके बाद में सॉरी ये बारह जो है पहली बौद्ध धर्म से संबंधित है, हिंदू की गुफाएं ज़्यादा है, सॉरी सॉरी, ठीक है। तो बौद्ध धर्म से संबंधित एक से बारह हो गई बौद्ध धर्म। फिर उसके बाद में आपकी आ जाती है सत्रह गुफाएं हिंदू धर्म से संबंधित, जिसमें है तेरह से उनतीस गुफाएं। कौन से क्रम से है? तेरह से उनतीस तक गुफाएं हिंदू धर्म से संबंधित हो गई आपकी। फिर गुफा संख्या तीस से लेकर के गुफा संख्या तीस थर्टी से लेकर के थर्टी फोर तक जो गुफाएं आती है वो जैन धर्म से संबंधित है। अब तीस से चौंतीस तक गुफाएं, ये पांच गुफाएं हैं कुल। कितनी गुफाएं हैं? कुल पांच गुफाएं जैन धर्म से संबंधित हो गई। तीस से चौंतीस, तो इसमें कौन सी आ गई? बत्तीस नंबर और तैंतीस नंबर, ये किसमें आ गई? इसी में आ गई। तो ये कौन से धर्म से संबंधित हो गई आपकी? जैन धर्म से संबंधित होगी। जिसने एक नंबर किया उसका सही है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कलाकार अपने कलर शिलामुद्रण कलर लिथोग्राफी प्रिंट्स के लिए जाने जाते हैं? तो इसमें कौन से है? तुलुज लोत्रिक है, जिसने पोस्टर डिजाइन किए थे, बहुत सारे पोस्टर डिजाइन किए थे, ठीक है। मोलिन राग इसका बहुत ही बेहतरीन पोस्टर है। अभी जैसे नेट का एग्जाम हुआ था उसके अंदर ये पोस्टर की फोटो देकर के पूछा था, मोलिन राग कौन सा था? मोलिन राग, ये पोस्टर है मोलिन राग, जो किसके द्वारा प्रिंट किया गया था? लोत्रेक के द्वारा। लिथोग्राफी प्रिंट है वो, कौन सा है? लिथोग्राफी। जिसने सी किया उसका सही है। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं सिक्सटी फाइव पे। सिक्सटी फाइव में है, यह कहा जा सकता है कि ऑनलाइन विज्ञापन कम कीमत पर अभियानों को अधिक गहराई और दृश्यता प्रदान करता है। बिल्कुल करता है, कम कीमत भी लगती है, बिल्कुल सही बात है। कारण लिखा है कि सोशल नेटवर्क के माध्यम से, कारण क्या लिखा है? सोशल नेटवर्क के माध्यम से ऑनलाइन विज्ञापन विज्ञापनदाताओं के लिए एक और आशाजनक स्थान है। बिल्कुल सही है, सोशल नेटवर्क तो है, ऑनलाइन विज्ञापन किया जाता है, क्योंकि वे दर्शकों की भागीदारी में वृद्धि का आनंद लेते हैं। बिल्कुल लेते हैं, क्योंकि कोई विज्ञापन होता है, ऐसे एडवर्टाइजमेंट वगैरह करवाते हैं, ऑनलाइन होता है, तो बड़े आनंद लेते हैं, लोग शेयर कर देते हैं एक दूसरे के साथ में, तो ये चीज़ बड़ी सही है। तो ए और आर दोनों सही है इसमें, जिसने ए किया है उसका सही है। सिक्सटी फाइव में ए। सिक्सटी सिक्स में देख लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित युक्ति नहीं है?
सुमेलित युक्ति नहीं है। नकाशी, नकाशी ब्यूरिन, खोदनी, ब्यूरिन, क्या नकाशी में ब्यूरिन काम में ली जाती है? बिल्कुल ली जाती है, नकाशी खोदकरी की जाती है। लकड़ी के ब्लॉक पर स्याही लगाना, डेबर थापी, थापी एक तरीके से कह सकते हैं वो भी होती है। इंटेग्लियो में तांबे की प्लेट काम में ली जाती है, बिल्कुल ली जाती है। लकड़ी का खंड एसिड से काटा जाता है, बिल्कुल भी नहीं काटा जाता। एचिंग विद एसिड, एसिड तेजाब का लकड़ी का कोई मतलब नहीं है। लकड़ी तो चीजल और गाउज लेकर के उसका कटआउट निकाला जाता है, फिर उससे छाप लिया जाता है जो रिलीफ के अंदर आता है। तो ये गलत इन्होंने दिया है। एसिड से तांबे की प्लेट काटी जाती है जो इंटेग्लियो, इंटेग्लियो वाली है, लकड़ी वाले में एसिड काम में नहीं लिया जाता दोस्तों। तो इसका मतलब डी, 66 में डी। फिर इसके बाद में चलते हैं 67 पे, अरे छोटा हो जा। 67 में दिया गया है कि प्रदोष द्वारा प्रदोष दास गुप्ता द्वारा निर्मित इन बांडेज, इन बांडेज है। ये इन बांडेज क्या है? ब्रॉन्ज की मूर्ति है दोस्तों। किसकी मूर्ति है? ब्रॉन्ज की मूर्ति है। और ब्रॉन्ज को क्या बोलते हैं? कांस्य बोलते हैं। लेकिन यहाँ पे क्या लिखा है? पित्तल लिखा है, तो आपको कंफ्यूजन नहीं होता होना है। यहाँ पे देखिए ब्रॉन्ज लिखा है, ठीक है, बी। तो जिसने 66 में बी, 67 में बी किया उसका सही है, 67 में बी। 68 पे चलते हैं। व्यंग्य चित्र एक विनोदी या व्यंग्यपूर्ण प्रभाव उत्पन्न करने के लिए कुछ प्रमुख भौतिक लक्षणों को बढ़ा चढ़ाकर पेश करके किसी व्यक्ति या वस्तु के प्रतिनिधित्व को संदर्भित करता है। बिल्कुल सही बात कह रहे हैं। होनार दोमियर को राजा व्यंग्य चित्रों के माध्यम से आलोचना करने का साहस करने के लिए कैद किया गया था। बिल्कुल सही बात है, दोनों ही सही है, कथन एक और दो दोनों सही है। जिसने बी किया उसका सही है। 68 में भी बी। 69 पे चलते हैं। सही कालक्रम उनका लगाना है आपको। तो इसमें किंग नार्मर का प्लेट दिया गया है, फिर गीजा का महान स्फिंक्स है, गीजा का खफरा, फिर सक्कारा के आ, से सीटेड स्क्राइब लिखा हुआ है। ये जो आ, प्रतिमाएं हैं किंग नार्मर की प्लेट कब ये तैयार हुई थी सारी की सारी, इसमें आपका क्रम जो बनता है सबसे पहले आएगा ए, कौन सा आएगा? ए आएगा, ठीक है। सबसे पहले ए है, फिर बी है, फिर सी है, फिर डी है। ये जो दिया गया लिखा गया वैसा का वैसा ही ये क्रम आपको लगाना है। जिसने इसमें डी किया है उसका सही है, ठीक है, ए बी सी डी ये सही है। फिर उसके बाद में 70 पे चलते हैं। पेंटिंग और मूर्तिकला के पहलुओं को एक साथ जोड़ने वाले कार्यों की एक श्रृंखला का वर्णन करने के लिए कंबाइंड पेंटिंग शब्द का आविष्कार किसने किया था? कंबाइंड पेंटिंग, उनका नाम है रॉबर्ट रोसनबर्ग। कौन है? रॉबर्ट रोचेनबर्ग लिखा है यहाँ पे, रोसनबर्ग, रोशनबर्ग, ठीक है। रॉबर्ट रोचनबर्ग भी बोल सकते हो, रॉबर्ट रोसनबर्ग भी बोल सकते हो।
उसके बाद में फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है sixty one number question, seventy one, sorry seventy one number question है। उन सदस्यों की पहचान करनी है जो अखिल भारतीय आईफेक्स के गठन में योगदान जिन्होंने दिया था। उसमें रानाडा उकील और कृष्णा खन्ना। कौन? रानाडा उकील और कृष्णा खन्ना, ये दो कलाकार थे, सी और डी। जिसने ए किया है उसका सही है, जिसने ए किया है उसका सही है। उसके बाद में फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित का मिलान करना आपको। डिसेंट ऑफ गंगा, इसका मतलब है गंगा का अवतरण, जो कौन से कालीन, महाबलीपुर में पल्लव कालीन है। ए में तीन कर दीजिए, ए में तीन इसमें भी है, इसमें भी है, ठीक है। तो ये वाला कट गया, ये वाला कट गया। अब थोड़ा सा इसको ऊपर कर लेता हूँ मैं, यहाँ पे अच्छे तरीके से दिखेगा। ये वाला भी कट हो गया आपका, थोड़ा सा इसको इधर कर लेते हैं। ये वाला ए में तीन नहीं है, इसमें भी ए में तीन नहीं, ए में तीन इसमें भी है, इसमें भी है। अब देखते हैं इसमें कौन सा आगे कौन सा जाता है। अब इसमें देखिए अमरावती स्तूप कौन सा है, अमरावती स्तूप आंध्र प्रदेश में है, आंध्रा है। बी में दो कर दीजिए। अब बी में दो करते हैं, इसमें नहीं है, बी में दो इसमें है, तो इसमें ए कर दीजिए बस। ए जिसने ए किया उसका सही है, ठीक है, जिसने ए किया उसका सही है। ये बेहतर नंबर क्वेश्चन में ए सही। 72 के बाद में चलते हैं 73 पे। भविष्यवाद शब्द किसने दिया था? देखिए भविष्यवादी मतलब फ्यूचरिज्म। फ्यूचरिज्म जो मैनिफेस्टो है, भविष्यवादी जो घोषणा पत्र है, वो फिलिपो टॉमसो मेरिनेती के द्वारा लिखी लिखा गया था और इसी ने ये भविष्यवादी शब्द दिया था। फिलिपो टॉमसो मेरिनेती, कौन? फिलिपो टॉमसो मेरिनेती। इसमें फिलिपी टॉम फिलिपी मेरिनेती लिखा है, पूरा नाम इसका फिलिपो टॉमसो मेरिनेती है, कोई दिक्कत नहीं। भविष्यवाद शब्द इसने लिखा है, घोषणा पत्र भी इसी ने ही लिखा है, ए। फिर 74 में चलते हैं, निम्नलिखित लोक कढ़ाई एम्ब्रॉयडरी है, उनको राज्यों के साथ सुमेलित हमें करना है। 74 जिसमें दिया गया है, आपको ये चीज़ पता होना चाहिए फुलकारी कहाँ की है, फुलकारी पंजाब की है। डी में एक, अब देखिए डी में एक इसमें इसमें ही है, बाकी इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। ए ऑप्शन हमारा सही हो गया। कांथा टेक्सटाइल कहाँ की है, बंगाल की। सी में फोर देख लीजिए। अब सी में फोर देखे तो भी एक ही में है, इसमें नहीं है, इसमें भी नहीं है, इसमें भी नहीं है। तो दो भी अगर आपको पता है ना तो भी आपको आप जो है क्वेश्चन को कर सकते हैं। चिकनकारी जो कहाँ की है, उत्तर प्रदेश की। कसीदाकारी ये कश्मीर की है। चिकनकारी यूपी की है, यूपी लखनऊ में चिकनकारी होती है। कसीदाकारी कश्मीर में होती है। ए सही है। इसके बाद में चलते हैं 75 पे। उस कला आंदोलन की पहचान करनी है जो मशीनी संस्कृति से प्रेरित था, मशीनी कल्चर से संबंधित था, तो उसका नाम है दोस्तों दादावाद। कौन सा है? दादावाद। जिसने डी किया उसका सही है दादावाद। ये आ, मशीनी संस्कृति से प्रेरित था क्योंकि आ, जो प्रथम विश्व युद्ध हुआ था दोस्तों 1914 से 18 तक चला था प्रथम विश्व युद्ध, उसकी जो आपदाएं थी और उभरती हुई जो भी आधुनिक मीडिया मशीन संस्कृति के जवाब में ये कलात्मक और साहित्यिक आंदोलन बना था दोस्तों। ये जो दादावाद है, कलात्मक और साहित्य दोनों ही है, साहित्यकार भी इसमें जुड़े हुए थे और कलाकार भी इसमें जुड़े हुए थे। तो ये जो आधुनिक जो भी मीडिया संस्कृति के जवाब में जो प्रथम विश्व युद्ध के अंदर जो मशीनी संस्कृति जो यूज में ले रहे थे, आधुनिक जो मीडिया काम में ले रहे थे, उसके जवाब में ये आंदोलन खड़ा किया गया था, जिसका नाम था दादावाद, दादाइज्म। ठीक है, तो ये याद रखना आपको। इसमें कौन सा सही होगा हमारा? डी ऑप्शन सही होगा। 75 के बाद में चलते हैं 76। इम्पेस्टो बोला है कि इम्पेस्टो क्या है? इम्पेस्टो 76 यानी कि छिहत्तर नंबर क्वेश्चन में इम्पेस्टो क्या है? इम्पेस्टो मोम के साथ मिश्रित पिसा हुआ रंग द्रव्य बिल्कुल भी नहीं है। ये ये होता है इम्पेस्टो टेक्निक, वो होती है कैनवास के ऊपर गाढ़ा रंग लगाना, अपारदर्शी तरीके से गाढ़ा गाढ़े गाढ़े रंग लगाना, ज़्यादा ज़्यादा रंग लगाना। तो कैनवास पर तेल रंग के साथ गाढ़ा अनुप्रयोग, बिल्कुल यही होगा। बी नंबर ऑप्शन सही कर दो। छिहत्तर में बी, 76 में बी, 77 पे चलते हैं। रागमाला चित्र, रागमाला चित्र मध्यकालीन भारत से विभिन्न भारतीय संगीत रागों को दर्शाती चित्रों की एक श्रृंखला है, बिल्कुल सही है। मध्ययुगीन भारत में कला, कविता और शास्त्रीय संगीत के समामेलन से शास्त्रीय उदाहरण के रूप में खड़े हैं, बिल्कुल सही बात है। इन चित्रों में प्रत्येक भाग को एक विशेष मूड में एक हीरो और हीरोइन, नायक नायिका की कहानी का वर्णन करने वाले रंग द्वारा व्यक्त किया जाता है, बिल्कुल सही बात है। इसमें ए और आर दोनों सही है। एक चीज़ याद रखना, कथन तर्क वाले क्वेश्चन आते हैं, अगर आपको नहीं आए ना तो भी आपको ज़्यादातर ये सोचना है कि दोनों सही वाला ही करोगे आप। अगर ऐसे क्वेश्चन आपको 10 क्वेश्चन मिल रहे हैं ना, तो अगर आप कथन और तर्क दोनों सही वाले करोगे ना तो उसमें से आपके 2 क्वेश्चन गलत होने के चांस बैठते हैं, बाकी आपके 8 क्वेश्चन सही हो जाएंगे, क्योंकि ज़्यादातर इसके ऑप्शन वही होते हैं, कथन 1 और 2 दोनों सही है। ठीक है, ये किसका हो गया आपका 77 में बी सही। अब 78 पे चलते हैं। अरेबियन नाइट के बारे में पूछा है, ये सीरीज किसकी है? अरेबियन नाइट 78, ये अरेबियन है अवनींद्रनाथ ठाकुर की। किसकी है? अवनींद्रनाथ टैगोर या ठाकुर, जिसने ए किया है उसका सही है। 79 में चलते हैं, इसमें भी यही होगा दोस्तों, ए और आर दोनों सही है, ज़्यादातर यही बैठता है, आप देख लीजिए। ठीक है, इसमें क्या लिखा है कि इंटेग्लियो प्रिंट की श्रेणी को धातु की आमतौर पर तांबे की, लेकिन कभी-कभी लोहे, स्टील, जस्ते की प्लेट पर भी छपाई की अपनी विशेष तकनीक परिभाषित। बिल्कुल इंटेग्लियो तांबे जस्ते इसी की प्लेट पर तो होती है। फिर कथन कारण लिखा है कि वुडकट के विपरीत, वुडकट के विपरीत जिस पर स्याही लगाई जाती है, यानी कि वुडकट के विपरीत जिस पर स्याही लगाई जाती है ताकि स्याही सबसे ऊपरी स्तर पर रहे, बिल्कुल सही बात है। वुडकट का उभरा हुआ भाग होता है, विपरीत भाग होता है, अंदर से बजाय बाहर का भाग जिसके ऊपर स्याही लगाई जाती है ताकि स्याही सबसे ऊपरी स्तर पर रहे। और इंटेग्लियो प्लेटों को साफ किया जाता है ताकि स्याही चीरों में रहे, इंटेग्लियो में तो ऐसा होता है और वुडकट में ऊपर रहती है स्याही, बिल्कुल सही बात है। और फिर उन्हें बड़े दबाव से मुद्रित किया जाता है ताकि स्याही को बाहर निकालने के लिए कागज़ को खांचे में धकेला जा सके। इंटेग्लियो में क्या ऐसा होता है? बिल्कुल होता है, बिल्कुल दोनों के दोनों सही है, कथन और कारण दोनों सही है, ए और आर दोनों सही है, इसका बी सही होगा। ठीक है, 79 में बी सही। फिर 80, 80 नंबर क्वेश्चन, 80 नंबर क्वेश्चन में क्या लिखा है, सही कथनों को आपको पहचानना है। एचिंग या रिलीफ मुद्रण प्रक्रिया है, क्या ये एचिंग जो है एक रिलीफ मुद्रण प्रक्रिया है? नहीं है, ए नहीं है, बिल्कुल भी नहीं है। एचिंग रिलीफ नहीं होती, एचिंग में तो अंदर धसा हुआ भाग काम में लिया जाता है, एचिंग तो इंटेग्लियो प्रक्रिया है। ये बी वाला सही बोल रहा है, ए वाला गलत बोल रहा है। इंटेग्लियो प्रक्रिया है, ये रिलीफ नहीं है। रिलीफ तो वुड कट और लिनो कट होती है। तो ए वाला गलत हो गया, बी सही हो गया। फिर सी पे चलते हैं। सी में लिखा है कि एचिंग के लिए उपयोग की जाने वाली प्लेटें आमतौर पर तांबे और जस्ते की होती है, बिल्कुल सही बात है। हालांकि अन्य धातुओं का उपयोग किया जाता है, बिल्कुल सही। बी और सी सही है। कौन सा सही है? बी और सी सही है, बी और सी, केवल ए, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। कौन सा सही होगा? Option number A. अब यहाँ पे भी ए बी सी लिखा है, ये इस पे इसको आप मत कर देना ऑप्शन नंबर ए सही है, नहीं ऐसा नहीं है। ऑप्शन नंबर यहाँ पे नीचे है, केवल बी और सी ये दोनों सही है, ए और बी, ये वाला ऑप्शन है यहाँ पे, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान से देख लेना। 80 में क्या है? ए। फिर 81 पे चलते हैं, फेयरी टेल्स ऑफ पूर्वपली, ये किसकी पेंटिंग है? ये के जी सुब्रमण्यम की पेंटिंग है, जिसने ए किया उसका सही है। 81 में ए, के जी सुब्रमण्यम। उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, इनका आपको कालक्रम बताना है। यक्षी चंद्रा है, फिर बीमारन से आ, क्या है, रिलिक्वरी है। बीमारन एक जगह है अफगानिस्तान के अंदर, वहां से रिलिक्वरी ये मिली है, कोई मूर्ति वगैरह है। इसके बाद में बांदा जिले से स्टैंडिंग बुद्धा मिला, खड़ा हुआ बुद्धा मिला है बांदा जिले से। शिव एक वीणा धारा की भी एक मूर्ति मिली हुई है। तो ये यक्षी चंद्रा जो है दोस्तों, इनका टाइम है सेकंड बीसी। क्या है? सेकंड बीसी, बीसी मतलब बिफोर क्रिस्ट, ईसा पूर्व है। और बीमारन से जो रिलिक्वरी मिली है वो फर्स्ट सेंचुरी की है, वन सीई। और बांदा जिले से जो स्टैंडिंग बुद्धा मिला है दोस्तों वो गुप्त काल का है, यानी कि 400 एडी का है, गुप्त काल है 400 एडी। फिर शिव वीणा धारा मिली है वो चोलकालीन है दोस्तों, ये चोलकाल तो बहुत बाद में आया है, चोलकाल नटराज के टाइम का। तो यही इसका क्रम है, जो लिखा हुआ है ना यही क्रम में लिखा हुआ है इसको। तो आपको करना है ए बी सी डी, देखो किसमें ए बी सी डी, ये रहा ए बी सी डी। तो जिसने बी किया है उसका सही है, जिसने बी किया है किसके अंदर 82 में उसका सही है। अब 83 पे चलते हैं। बौद्ध मूर्तियों का एक अनूठा समूह है जिसे वेट बुद्धा के नाम से जाना जाता है, जो किस काल से संबंधित है? वेट बुद्धा एक स्टेज आया था, एक समूह था जो गुप्त काल में बना था, जिसको वेट बुद्धा के नाम से जाना गया था, ठीक है। वेट, वेट मतलब भीगे हुए, गीला, डब्ल्यू ई टी वेट, यहाँ पे देखना वेट ऐसे ही लिखा हुआ है, ये रहा डब्ल्यू ई टी बुद्धाज, ठीक है। क्योंकि इस काल में जो मूर्तियाँ हमें मिली है कई सारी, वो इस तरीके से उनके कपड़े चिपके हुए शरीर से इस तरीके से हैं, तो उनको वेट बुद्धाज का नाम दिया गया था। फिर एट्टी फोर पे चलते हैं। एचिंग प्रक्रिया का सही क्रम आपको बताना है, ठीक है।
ये आपके ऑप्शन हो गए, ये आपका प्रश्न हो गया। तो इसमें क्या है, सबसे पहले आप क्या करोगे, प्लेट को एसिड को बाथ में रखोगे, अतिरिक्त स्याही को मिटाओगे, प्लेट पर चित्र को बनाओगे, धातु की प्लेट पर मोमी पदार्थ। हाँ ठीक है, सबसे पहले आप धातु की प्लेट पर मोमी पदार्थ की परत चढ़ाओगे, बिल्कुल चढ़ाओगे। उसके बाद इसके ऊपर ड्राइंग बनाओगे प्लेट पर। हाँ ये रहा दो नंबर, ये आप इसके बाद में इसके ऊपर चित्र बनाओगे, फिर अतिरिक्त स्याही को नहीं, फिर आप इस चित्र बनाने के बाद में चित्र करना मतलब स्क्रैच कर दोगे आप उससे, जो मोम जहाँ पे मोम लगा है आप चित्र बनाओगे, इसका मतलब आप मोम हटा दोगे उस जगह से। मोम हटने के बाद में आप उसको एसिड में रखोगे, फिर आप उसके ऊपर इंक लगाओगे, एक्स्ट्रा इंक उसको हटा दोगे। तो एक दो तीन चार, यानी कि D C A B, D C A B. देखो डी सी ए बी किसमें, इसमें ये रहा सी। ये कौन सा प्रश्न है आपका, 84 में सी, 84 में सी आपका सही हो जाएगा। फिर 85 पे चलते हैं। निम्नलिखित पश्चिमी गतिविधियों मूवमेंट्स को क्रम में लगाना है दोस्तों, ये बहुत ही शानदार क्वेश्चन आपका, इनको क्रम में लगाना है, प्रभाववाद, यथार्थवाद। इसके अंदर अगर मैं कहूँ रे रेनवाद, रेयोनिज्म, ये रेयोनिज्म है, ये रेयनवाद लिखा है दोस्तों, ये किरणवाद है, रेयन किरणवाद, ठीक है। अब देखिए इसमें सबसे पहला कौन सा है, इनमें से, इनमें से है आपका यथार्थवाद। वैसे तो आधुनिक काल में जो शुरू होता है वो कहाँ से शुरू होता है, नवशास्त्रीयवाद से शुरू होता है। किससे शुरू होता है, नवशास्त्रीयवाद से। लेकिन इसमें कौन सा है, पहले आपका यथार्थवाद, यथार्थ के बाद के बाद में तुरंत आता है आपका प्रभाववाद, बी फिर ए, बी ए। देखो सबसे पहले बी फिर ए कहाँ पे, ये रहा बी ए। फिर आपका उत्तर प्रभाववाद है, प्रभाववाद के बाद में नव प्रभाववाद, फिर उत्तर प्रभाववाद है, ये तो आपको पता ही है। फिर बाद में आता है ये किरणवाद। तो इसका मतलब ए नंबर ऑप्शन है जिसने किया है 85 में ए सही है। फिर 86 पे चलते हैं, छियासी नंबर क्वेश्चन, बीसवीं सदी से संबंधित कला गतिविधियों से संबंधित कलाकारों की पहचान करनी है। बीसवीं सदी के कलाकार कौन कौन से हैं, इसमें आप यहाँ पे देखो पिएट मोंद्रियान, ये भी बीसवीं सदी का कलाकार है। पॉल कली, ये भी आपका बीसवीं सदी का कलाकार है। और इसके बाद में ये ओल्डनबर्ग है, ये भी बीसवीं सदी का कलाकार है। ये रेम्ब्रांट सत्रहवीं सदी का कलाकार है। विलियम ब्लेक ये उन्नीसवीं सदी के कलाकार हैं। ये सत्रहवीं और ये उन्नीसवीं सदी के कलाकार है। ये तीनों जो हैं ये बीसवीं सदी के कलाकार है, पिएट मोंद्रियान, पॉल कली और ओल्डनबर्ग। ठीक है, तो ए बी ई, यहाँ पे ध्यान से देखिए, बी नंबर ऑप्शन सही होगा आपका। 86 में बी, 86 में क्या है बी, 86 नंबर क्वेश्चन है, इसका बी होगा। ए बी और ई, ये ई है दोस्तों, ठीक है, बी नंबर ऑप्शन सही। फिर 87 में चलते हैं, 87। अब देखिए दोस्तों 87 नंबर जो क्वेश्चन है इसमें थोड़ा सा हमको, मुझे डाउट लगा है दोस्तों। इसमें देखिए रंग के साथ चमक और उत्तेजना पर पैदा करना, आपको क्या लगता है रंग के साथ चमक और उत्तेजना पैदा करना?
आप लावण्य योजनम कहोगे या फिर आप इसको चमक पैदा करना, एक लावण्य देना ही होता है दोस्तों। डी में तीन देखते हैं कहाँ पे है, डी में तीन देखो, क्या डी में तीन है? डी में तीन नहीं है, तो ये क्वेश्चन जो है वो मैं गलत मान रहा हूँ, ठीक है। ये क्वेश्चन पे आप स्टार लगा लीजिए। कौन सा नंबर क्वेश्चन है ये? ये क्वेश्चन नंबर 87 है, ठीक है। बाकी आरपीएससी आंसर की देती है आर सेट की, हम देखते हैं उसके अंदर गलत देते हैं या नहीं देते हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से ये क्वेश्चन गलत लगता है, बाकी आगे आंसर की आएगी तब पता चल जाएगा, ठीक है। 87 आप एक बार हटा दीजिए, इस क्वेश्चन को ही आप गलत कर दीजिए, ठीक है। 87 के बाद में फिर चलते हैं हम 88 पे। भारतीय प्रतिमा विज्ञान के अनुसार सही जोड़े, आइकोनोग्राफी के अनुसार सही जोड़े को पहचानना है। उल्लू देवी लक्ष्मी का वाहन है, बिल्कुल सही बात है। मक्कर यानी कि मगरमच्छ गंगा देवी का वाहन है, बिल्कुल सही है। और यमुना, हाँ एक क्वेश्चन मैं आपसे कर रहा हूं दोस्तों, गंगा यमुना, यमुना देवी का वाहन कौन सा है? ये क्वेश्चन मैंने अभी आपसे किया, आप कमेंट करके बताओ यमुना देवी का वाहन कौन सा है। मगरमच्छ तो गंगा देवी का हो गया। मयूर कार्तिकेय भगवान का वाहन है, बिल्कुल सही बात है। गर्दभ यानी कि गधा शीतला देवी का वाहन है, बिल्कुल सही बात है। सभी जोड़े सही हैं, ऑप्शन मिल गया हमें डी, सभी जोड़े सही हैं, बिल्कुल। गर्द, गर्दभ का मतलब होता है गधा, तो ये शीतला देवी का वाहन है। उल्लू देवी लक्ष्मी का है, मकर यानी मगरमच्छ गंगा का है, मयूर यानी मोर कार्तिकेय का है। ये चारों के चारों सही है। 88 में सभी सही हैं, डी नंबर ऑप्शन सही हो गया। और आप मुझे बताओ कि यमुना देवी का वाहन कौन सा है, कमेंट करके। 89 पे चलते हैं। शिव और पार्वती से माला प्राप्त करने वाले राजेंद्र चोल रिलीफ, राजेंद्र चोल रिलीफ किस मंदिर का एक हिस्सा है? शिव पार्वती से माला प्राप्त करना ये एक है जो गंगई कोंड चोलपुरम शिव मंदिर है, दक्षिण भारत में पड़ता है, गंगई कोंड चोलपुरम शिव मंदिर। अब ये जो फोटो है, ये जो रिलीफ बना हुआ है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए। ये आपको यहाँ पे दिख रहा है, ये जो फोटो है दोस्तों वो यही है, शिव पार्वती, ये पार्वती जी दिखा रहे हैं इस तरीके से, ये इनसे माला प्राप्त कर रहे हैं इस तरीके से। ये कुछ सीन है जो गंगई जो मंदिर है वहाँ से ये दृश्य जो है वो लिया गया है। तो इसमें क्या हो जाएगा, गंगई कोंड चोलपुरम शिव मंदिर, ए नंबर ऑप्शन सही है।
89 में ए। फिर 90 पे चलते हैं, नब्बे नंबर क्वेश्चन है, who is known as Raphael of the East, यानी कि पूर्व का राफेल किसे कहा जाता है? आपने सुना होगा बेहजाद को भी कहते हैं, बिल्कुल कहते हैं, और यहाँ पे राजा रवि वर्मा भी है, क्योंकि ये ऑयल पेंटिंग बनाते थे इसलिए इनको भी पूर्व का राफेल कहा गया था। ठीक है, राजा रवि वर्मा। 90 में डी। फिर 91 में चलते हैं, हिंदुस्तान पेट्रोलियम का लोगो किसने डिजाइन किया था? सुदर्शन धीर ने। ए में एक सही है, ऑप्शन पे चलते हैं, ए में एक सही, डी में भी है और ए में भी है, दोनों में है। ठीक है, लेकिन इसमें जो हमारा ऑप्शन है हंड्रेड नंबर क्वेश्चन है, नहीं सॉरी नाइन्टी वन नंबर क्वेश्चन है, जिसमें क्या है, ए नंबर हमारा सही होगा। हिंदुस्तान पेट्रोलियम सुदर्शन धीर के द्वारा इसका लोगो डिजाइन किया गया था। दूसरा मेक इन इंडिया है जो वेडन केनेडी के द्वारा डिजाइन किया गया था। श्री अतुल एस पांडे है, इसके द्वारा आधार कार्ड का लोगो डिजाइन किया गया था। National Institute of Design N I N I D N I D का है एड्रिन फ्रूटिगर के द्वारा लोगो डिजाइन किया गया था। तो ए नंबर ऑप्शन जिसने किया 91 में उसका सही है। फिर हम चलते हैं 92 पे, paper pulp casting technique 92, paper pulp casting की टेक्निक का इस्तेमाल किसने किया इसमें से? तो वो क्या है, दत्तात्रेय आपटे। राजा रवि वर्मा ने नहीं सुना हमने, जैमिनी रॉय के बारे में भी नहीं सुना, रविंद्रनाथ भी नहीं सुना, बच गया कौन? दत्तात्रेय आपटे। तो ये किया है इसने, पेपर पल्प कास्टिंग टेक्निक का इस्तेमाल किया है। 93 पे चलते हैं, मेजोटिंट एक विशिष्ट प्रिंट बनाने की प्रक्रिया है जिसमें कलाकार हल्के से गहरे की बजाय गहरे से हल्के की ओर काम करता है। बिल्कुल सही बात है। ऐतिहासिक रूप से मेजोटिंट के बाद एक्वाटिंट को सबसे महत्वपूर्ण इंटेग्लियो टोनल प्रक्रिया माना जाता है, या वाटर कलर बेस के समान प्रभाव पैदा कर सकता है। बिल्कुल कर सकता है, ए और आर दोनों सही है। बी जिसने किया उसका सही है। फिर चलते हैं 94 पे, कला की पहाड़ी शैली के प्रमुख कलाकारों की हमें पहचान करनी है। कला की पहाड़ी शैली के प्रमुख कलाकार, पहाड़ी शैली की बात करें तो उसमें कौन है? नैनसुख और मानकू, ये है पहाड़ी शैली के। निहालचंद कौन से? राजस्थानी शैली के हैं। दसवंत और बसावन ये मुगल शैली के, अकबर के दरबार के कलाकार हैं। बच गया कौन? बी, बी ऑप्शन जिसने किया उसका सही है। 94 में बी। 95 पे चलते हैं, मोजेज करती किस किसकी है? माइकल एंजिलो की। ए में फोर, ए में फोर, ए में फोर, ये रहा ए में फोर, हो गया हमारा बी सही। यहाँ पे लिखा है मूसा, कई बार ये मोजेज लिखा हुआ आता है इस नेट के अंदर, ऐसे क्वेश्चन आए हुए हैं सारे के सारे, मोजेज। ठीक है, ए में फोर मिलाओ माइकल एंजिलो, तो ये हमारा हो गया बी सही, बाकी आप देख लेना। फिर उसके बाद में 95 में आपका हो जाता है बी नंबर ऑप्शन सही। फिर 96 पे चलते हैं, अजंता के बारे में क्वेश्चन आया हुआ है कि अजंता की painting Raja with with his retinue Bodhisattva Padmapani Ajanta परिसर की किस गुफा में? बोधिसत्व पद्मपाणि किस में है? एक में, एक में है, एक में, ठीक है, एक में, इसमें भी एक में है।
उन्नीस में चित्र है क्या? नहीं है, उन्नीस में चित्र नहीं है, तो ये काट दो आप। एक, दो, नौ, दस, सोलह, सत्रह, ये छह गुफाएं हैं जिसमें चित्र मिलते हैं। बाकी ये किसमें है? पहला जो चित्र है वो दस में है और ये बोधिसत्व पद्मपाणि एक में है, तो सी वाला आपका ऑप्शन सही हो जाता है। नाइन्टी सिक्स में सी। फिर नाइन्टी सेवन पे चलते हैं। सिंहली बौद्धों के अधीन निर्मित स्तूपों को क्या कहा जाता है? सिंहली बौद्धों के अधीन स्तूपों को वेसर महास्तूप या दगाबास, ये ये सभी नहीं, दगोबा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दगबास या दगोबस, दगोबा कहा जाता है। ये श्रीलंका के अंदर है दोस्तों सिंहली बौद्ध, क्योंकि सिंहली बौद्ध ये है, सिगिरिया को सिंहली, वो शेर का सिंह जैसे आकृति में पर्वत बना हुआ है ना, तो वहाँ श्रीलंका ही है, वहाँ के बौद्ध है ना, सिंहली श्रीलंका वाली बात चल रही है। वहाँ के बौद्ध के दिन वहाँ पे जो स्तूप बने उनको दगोबा कहा जाता है श्रीलंका में, इसलिए सिंहली नाम दिया गया दोस्तों। वहाँ के बौद्ध है उनको सिंहली बौद्ध कहा जाता है, ठीक है। तो ये वहाँ पे क्या कहा जाता है? दगोबा। और भी कई सारी जगह जहाँ पे इन स्तूपों को अलग अलग नाम दिया जाता है, वो हम अलग वीडियो में डिस्कस करेंगे क्योंकि ये वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। फिर 98 पे चलते हैं। 98 में ह्यू रंग को उसकी गुणवत्ता विशेषता के रूप में वर्णित किया जा सकता है जिसके द्वारा कोई एक रंग दूसरे रंग से भेद कर सके। बिल्कुल सही बात है, ह्यू तो रंग की उसकी पहचान होती है, ये लाल रंग है, ये नीला रंग है, ये हरा रंग है, ये पीला रंग है। फिर उसके बाद दूसरा कथन है कि किसी भी रंग का मान मूल्य स्तर के ग्रे के साथ तुलना करके निर्धारित किया जाता है, जो इंगित करता है कि विशेष रंग कितना हल्का या गहरा है, ठीक है। इसमें क्या है आपका कथन एक और दो दोनों सही है, मुझे ये बी लग रहा है, बाकी देखते हैं आंसर की जब आएगी तब ये आप सही कर दीजिए एक बार, ठीक है, बी। फिर 99 पे चलते हैं। भारत भवन भोपाल में स्थित संग्रहालय कौन सा है? ये 100%, बाकी सारे 100% है। जिस पे डाउट है मैं थोड़ा सा वो बता दूंगा, एक डाउट इस पे मैंने अभी बताया तो इसको आप राउंड कर लीजिए, बाकी सही कर लीजिए आप, ये राउंड करके सही करना है, सस्पेंस है इसमें, आंसर की आएगी तब पता चलेगा। बाकी 99 में 100% श्योर रूपंकर होगा, रूपंकर कला भवन है। संग्रहालय कहाँ पे है? भारत भवन भोपाल में है रूपंकर संग्रहालय। तो 99 में ए सही है। फिर हंड्रेड, हंड्रेड नंबर क्वेश्चन जो है, 100 नंबर क्वेश्चन, उस कलाकार की पहचान करना है जो colour field painter, Mark Rothko colour field painter के रूप में पहचान रखते हैं, मार्क रोथको, ए नंबर ऑप्शन सही है। 101 में उस कलाकार को बारे में बताना है कि महाकाव्यों की काव्य अतिशयोक्ति को संशोधित किया, महाकाव्य महापुराणों के चित्र किसने बनाए हैं? राजा रवि वर्मा ने बनाए हैं। 101 में ए। फिर 102 पे चलते हैं। 102 पे दिया गया है कि the oath of Horatii, Horatia का पर्ण पेंटिंग किसकी है? नहीं नहीं ये नहीं पूछा है, ये किस काल से संबंधित है ऐसा पूछा है। ओथ ऑफ होरेटी आपको पता है होरेशिया का पर्ण किसकी पेंटिंग है? जोक लुइस डेविड की पेंटिंग है, जो नवशास्त्रीयवाद से संबंधित, नवशास्त्रीयवाद की पहली पेंटिंग मानी जाती है। नवशास्त्रीयवाद मतलब नियो क्लासिसिज्म, ये रहा नियो क्लासिसिज्म, नवश्रेणीवाद लिखा है, कोई बात नहीं, नवशास्त्रीयवाद ही है ये। नवशास्त्रीयवाद इसमें भी है, इसमें भी है, दोनों आगे ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं, the rising of the cross, the rising of the cross painting है, ये किस काल से संबंधित है? तो ये rising of the cross Rubens की बनाई हुई पेंटिंग है, रूबेंस, पीटर पॉल रूबेंस, और रूबेंस जो है वो ब्रोक कलाकार है, तो ये हो गया हमारा ब्रोक, तो ये हो गया हमारा सी सही। और दोनों पेंटिंग मैं आपको दिखा देता हूँ, जिसने सी किया उसका सही है। कितने में सी है? 102 नंबर क्वेश्चन में ये सी सही है, 102 नंबर क्वेश्चन में सी सही। बाकी मैं दोनों पेंटिंग दिखा देता हूँ, आप देख लीजिए।
ये पेंटिंग आप देख रहे हो, ये पेंटिंग है ओथ ऑफ होरेटी, यानी कि होरेशिया का पर्ण, जो नवशास्त्रीयवाद की पेंटिंग है, जोक लुइस डेविड के द्वारा बनाई गई पेंटिंग है। उसके बाद में ये पेंटिंग है जो क्रॉस को उठाते हुए, the rising of the cross, जो पीटर पॉल रूबेंस के द्वारा बनाई गई पेंटिंग है, ये वही पेंटिंग है जो बारोक कला से संबंधित पेंटिंग मानी जाती है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो 102 में कौन सा सही हो जाएगा? C option. 103 number question पे चलते हैं। एलोरा में प्रसिद्ध विश्वकर्मा गुफा दस, गुफा संख्या 10 को कहा जाता है। ये कौन सी गुफा है, किस प्रकार की है? ये चैत्य है, ये मंदिर है, कौन सा है? मंदिर, तो सी सही हो जाएगा। 103 में सी। फिर 104 पे चलते हैं, 104। इसमें बोला गया है कि भूमि बंधन क्या है? भूमि बंधन, भूमि बंधन मतलब भूमि तैयार करना, बिल्कुल। तो बी में एक कर दो, किसमें है? बी में एक, बी में एक केवल इसमें है, बाकी ये सारे कट गए, तो ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। 104 में ए। 105 नंबर क्वेश्चन ये है, बंगाल पुनर्जागरण का समर्थन करने वाले कलाकारों के नाम आपको बताने हैं। राजा रवि वर्मा, अमृता शेरगिल ये दोनों नहीं हैं, बाकी विनोद बिहारी मुखर्जी और असित कुमार हलदार ये दोनों हैं। तो 3 और 4 किसमें है? देखिए 3 और 4, ये रहा 3 और 4, डी नंबर ऑप्शन सही है। 105 में डी, 105 में डी, केवल 3 और 4 सही। 106 नंबर क्वेश्चन देखिए, ग्रेट कैथेड्रल के युग के दौरान 1150 से 1250 तक वास्तुकला ने एक सुसंगत गोथिक शैली को गठन में लिया था, 12वीं सदी में, 12वीं 13वीं सदी में गोथिक, बिल्कुल सही बात है। गोथिक मूर्तिकला की प्रवृत्ति पहले गंभीर रूप से वास्तुकला की थी, बिल्कुल सही बात है। गोथिक कला एक्चुअली वास्तुकला की थी, 1200 के बाद स्वतंत्र हुई थी, बाद में और सारे इसमें काम किए गए थे। ए और आर दोनों सही है, बी नंबर ऑप्शन सही। 106 में बी। 107 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं, सही कालक्रम बताना है आपको। पाब्लो पिकासो द्वारा हेड ऑफ वुमेन कब बनाया गया था? 1906 में। बारबरा हेफर द्वारा स्कल्पचर विद कलर बनाया 1940 में। हेनरी मूर का रिकमंट फिगर जो 1938 है। अगस्ट रोडिन द्वारा the thinker 1896 है। तो इसमें हम सबसे पहले देखें तो 1896 वाला पहले लगाना है, फिर 4 1 3 2, डी नंबर ऑप्शन सही, 107 में डी। फिर 108 नंबर क्वेश्चन है कि लकड़ी के ब्लॉक की छपाई कहाँ पे इसका आविष्कार हुआ था? वुड ब्लॉक का आविष्कार कहाँ पे हुआ था? चीन में आविष्कार पूछा है, चीन में हुआ था। कब हुआ था? वुड ब्लॉक का आविष्कार कब हुआ था? 105 ईस्वी में हुआ था। कब हुआ था? 105 ईस्वी में, 105 एडी में, एक चीन में। उसके अलावा एक चीज और बता दूं आपको, 221 ईस्वी के समथिंग कागज का आविष्कार भी चीन में हुआ था। कहां पे हुआ था? चीन में।
चाइनीज लोगों के द्वारा कागज़ का आविष्कार किया गया था, इन्हीं लोगों के द्वारा लकड़ी के ब्लॉक का आविष्कार किया गया था। इसके बाद में फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अनंत साई विष्णु की जो रिलीफ है वो कहाँ पे बनी है? तो ये देवगढ़ का जो दशावतार मंदिर है ललितपुर यूपी में पड़ता है। कहाँ पे? ललितपुर उत्तर प्रदेश के अंदर पड़ता है देवगढ़ का दस, दशावतार मंदिर, और ये गुप्तकालीन मंदिर माना जाता है। ठीक है, देवगढ़ के दशावतार मंदिर इसी दीवार पे है अनंत साई विष्णु। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 110 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? दोस्तों इसमें देखिए यहाँ पे, जैसे यहाँ पे the last supper Emil Nolde, क्योंकि अधिकांश लोगों ने ये चीज़ पढ़ी है कि the last सपर जो है वो लियोनार्डो दा विंची की पेंटिंग है, जो आप सभी को पता होगा, ऑब्वियसली सभी को पता है। The last सपर यानी कि अंतिम भोज लियोनार्डो दा विंची की पेंटिंग है, बिल्कुल है। लेकिन यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि the last supper Emil Nolde के द्वारा बनाई गई भी पेंटिंग है, एम एफ हुसैन ने भी बनाई है, एमिल नोल्डे ने भी बनाई है। मैं पेंटिंग अभी दिखाऊंगा आपको। तो ये नहीं है, ये इसके द्वारा तो बनाई गई है। The joy of life Fawad की पेंटिंग हेनरी मातिस के द्वारा बनाई गई है, ये भी सही है। अविन्यो की स्त्रियां पाब्लो पिकासो के द्वारा बनाई गई पेंटिंग, ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। लेकिन यहाँ पे देखिए मोने, क्लाउड मोने, क्या इसके द्वारा guitar with sheet of music बनाई गई है? नहीं बनाई गई, क्योंकि ये पाब्लो पिकासो की ही पेंटिंग है। किसकी है? ये पाब्लो पिकासो की है। डी नंबर ऑप्शन जिसने किया उसका सही है, डी नंबर वाला गलत दिया हुआ है इन्होंने। कौन सा करना है आपको? डी वाला करना है। और क्वेश्चन नंबर कितना है? क्वेश्चन नंबर एक सौ दस, एक सौ दस पे डी करना है। Guitar with sheet of music किसकी पेंटिंग है? पिकासो की। ये दोनों पेंटिंग आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। ये वही पेंटिंग है जो एमिल नोल्डे के द्वारा बनाई गई है, the last सपर, अंतिम भोज। ये एमिल नोल्डे के द्वारा बनाई गई पेंटिंग है जिसका टाइटल है अंतिम भोज। क्या टाइटल है? अंतिम भोज। ये एमिल नोल्डे की पेंटिंग, ठीक है। इसके बाद में ये वाली पेंटिंग आपको नजर आ रही है जो गिटार वाली पेंटिंग है ना, गिटार विद नोट्स, ये रहा लिखा हुआ नोट्स इसके साथ में दिख रहा होगा आपको। ये पाब्लो पिकासो की पेंटिंग है, ठीक है। तो वो जो जिसने डी किया है ना उसके अंदर वो सही है। तो इसमें कौन सा सही हो जाएगा? डी वाला सही हो जाएगा, 110 में डी। 111 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। पांडव लेनी गुफा को इस नाम से भी जाना जाता है, पांडव लेनी गुफा। ये महाराष्ट्र के नासिक में पड़ती है। कहाँ पे? महाराष्ट्र के नासिक में। तो इसको नासिक गुफाएं भी बोलते हैं, ये इसको पांडव लेनी भी कहते हैं, नासिक गुफाएं भी कहते हैं, ठीक है। तो आपको ये चीज़ याद रखनी है, नासिक गुफाएं महाराष्ट्र में पड़ती है। इसको ये नासिक जो महाराष्ट्र जगह है वहाँ पे ये गुफाएं हैं, इसलिए इनको नासिक गुफाएं भी कहते हैं। ये सही है। फिर उसके बाद में 112 पे चलते हैं। 112 मंदिर वास्तुकला की नागर शैली में शिव शिखर आमतौर पर तीन प्रकार के होते हैं, लतीना, रेखा प्रसाद और फमसाना और वलभी। रेखा प्रसाद, लतीना या रेखा प्रसाद एक, फमसाना दो, वलभी तीन। बिल्कुल सही जवाब। द्रविड़ वास्तुकला में मुख्य मंदिर के शीर्ष पर केवल एक विमान है, सहायक तीर्थ मंदिरों में नागर वास्तुकला जैसे विमान नहीं है। बिल्कुल सही बात है, दोनों के दोनों सही है, डी सही। ठीक है, 112 में डी। फिर 113 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। इस शब्द का प्रयोग 1890 के अंत और 1900 सदी की शुरुआत में सजावट की शैली के रूप में वास्तुशिल्प और आंतरिक सजावट का वर्णन करने के लिए किया गया था। वो है आर्ट नुवो। कौन है? Art nouveau. B number option जिसने किया है उसका सही है, 113 में बी। 114 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। सही कथनों की पहचान करनी है। लघु चित्रकारी की कला का विकास 8वीं और 12वीं शताब्दी के बीच हुआ। पूर्वी भारतीय स्कूल जैन विषयों को दर्शाता है और इन पांडुलिपियों को जैन स्कूल ऑफ पेंटिंग के रूप में जाना जाता है। कागज के आने से पहले प्रारंभिक जैन चित्र आरंभिक रूप से ताड़पत्र पर बनाए गए थे। बिल्कुल सही बात है, बिल्कुल ये सारे के सारे ऑप्शन सही लग रहे हैं। तो इसमें कौन सा है? ये वाला, ये सारे के सारे सही है। ठीक है, 114 में डी। 115 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। भरूच स्तूप में ये मावा देवी का, माया देवी का स्वप्न है, रेलिंग मेडेलियन, ये किस सामग्री से बना है? भरूच स्तूप लाल बलुआ पत्थर से बना है। भरूच स्तूप लाल बलुआ पत्थर से बना है। इस पे मूर्ति कौन से पत्थर की है, फलानी कौन से, अंदर गहराई में मत जाओ, इतना याद रखो भरूच स्तूप लाल बलुआ पत्थर का है, तो आपका क्वेश्चन सही हो जाएगा। ठीक है, तो 115 पे बी। 116 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। सांची में बुद्ध की स्थिति को किस रूप में दर्शाया गया है? खाली सिंहासन है, पैरों के निशान है, छतरी वगैरह भी है। तो इसमें क्या है, 1 2 3 सही है, ये वाला नहीं है। बुद्ध स्वयं को तो दिखाया ही नहीं गया है क्योंकि ये हीनयान संप्रदाय से संबंधित चल रहा था, मौर्य काल हीनयान है, कुषाण काल में बना था वो महायान तो। ठीक है, तो इसमें 1 2 3 सही है, ए नंबर ऑप्शन सही। 116 में ए। 117 पे चलते हैं। ये देखिए, ये पेंटिंग है, यहाँ पे थोड़ा बता देता हूँ। न्यूड डिसेंडिंग ए स्टेयरकेस जो पेंटिंग है ना, ये मार्शल दूषा की है। ठीक है, ब्रांकुसी की कौन सी है? बर्ड इन स्पेस है। तो थोड़ा सा ये मिलान करके देख लीजिए आपको। ए में चार, ए में चार, तो इसमें नहीं है, ये कट गया, इसमें नहीं है, ये कट गया, ए में चार, इसमें भी है, इसमें भी चार है। ठीक है, ब्रांकुसी की कौन सी है? बर्ड इन स्पेस दो, डी में दो, डी में दो, ए में चार, डी में दो, ए में चार, डी में दो, इसमें भी है, इसमें भी है, दोनों में भी है।
फर्ना लेंजर थ्री वुमेन, ये फर्ना लेंजर है, बी में एक, तो बी में एक इसमें है, ये रहा बी में एक, तो इसमें सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, 117 में सी, ठीक है। और अलेक्जेंडर काल्डर है ना, ये लॉबस्टर ट्रैप एंड फिश ये वाला है, आपको मैं पेंटिंग दिखा देता हूँ। थ्री वुमेन फर्ना लेंजे, ये पेंटिंग है, ठीक है। ये है बर्ड इन स्पेस, जिसका टाइटल है ब्रांकुसी के द्वारा बनाई गई पेंटिंग है, बर्ड इन स्पेस, ये ब्रांकुसी। ये है न्यूड डिसेंडिंग स्टेयरकेस, जो मार्शल दूषण के द्वारा बनाई गई पेंटिंग है, न्यूड डिसेंडिंग स्टेयरकेस। तो इसमें कौन सा हो जाएगा, 117 में सी सही। 118 पे चलते हैं। सिरेमिक के भित्ति चित्र बनाने वाले कलाकार की पहचान करनी है, तो इसमें कौन सा है, सतीश गुजराल। ये एक वास्तु कलाकार और भित्ति चित्रकार के रूप में प्रसिद्ध थे सतीश गुजराल, तो यही होंगे, इसमें बाकी कोई नहीं है, ठीक है। 118 में बी। 119 पे चलते हैं। लौकिक वराह के रूप में भगवान विष्णु के अवतार को चित्रित करने वाले रिलीफ को कहाँ नकाशित किया गया था? उदयगिरी की गुफा में। कहाँ पे? उदयगिरी की गुफा में है। और ये उदयगिरी की, की गुफा कहाँ पे है? विदिशा एमपी में पड़ती है। कहाँ पे पड़ती है? विदिशा एमपी में। उदयगिरी की गुफा विदिशा एमपी वाली है, गुप्तकालीन, जिसमें ये रिलीफ चित्रण किया गया। मैं रिलीफ आपको दिखा देता हूँ कौन सा वाला है। ये वाला जो रिलीफ आप देख पा रहे हो ये वराह अवतार है, विष्णु भगवान का वराह अवतार। ऊपर का फेस देख लीजिए, ये ऐसा है, इसका फेस आपको नजर आ रहा होगा। फेस यहाँ इस साइड में फेस है, इस साइड में ये यहाँ पे फेस रहा, ये आंख रही, ठीक है, ये यहाँ पे, और यहाँ पे क्या है, ये कान है इसका। इस तरीके से ये इधर की साइड में फेस है, ये वाली साइड फेस है, ठीक है, ये आंख है इसकी, ये मुंह हो गया इसका, नजर आ रहा होगा आपको अच्छे तरीके से। तो ये वराह अवतार है विष्णु भगवान का, ठीक है। इसके बाद में तो इसमें एक नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा, 119 में एक। 120 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। विचित्र क्लब के सदस्यों की पहचान करनी है आपको। मुकुल चंद्र डे, गगनेंद्र नाथ ठाकुर, बिल्कुल सही बात है। राजा रवि वर्मा कोई मतलब नहीं, विनोद बिहारी मुखर्जी नहीं है। मुकुल चंद्र डे और गगनेंद्र नाथ, इसमें कौन सा आ जाएगा? विकल्प एक और दो सही है, ए नंबर ऑप्शन सही। 120 में ए, 120 में ए जिसने किया उसका सही है। 121 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। कंपनी शैली के चित्रों के रूप में कंपनी शैली को पटना शैली, पटना शैली, पटना पेंटिंग्स भी कहा जाता है। 121 में एक, ए सही 121 में। फिर 122 पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है? पाटा पेंटिंग विष्णुपुर, कालीघाट पेंटिंग पश्चिम बंगाल है, फड़ राजस्थान है, कलमकारी बिहार, बिल्कुल भी नहीं। कलमकारी कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की है।
कलमकारी कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की, तो ये गलत दिया हुआ है। तो डी नंबर ऑप्शन जिसने किया 122 में डी सही, 122 में डी। 123, 123 पे चलते हैं। बैंड वाला, बैंड वाला कृष्ण खन्ना, बैंड वाला श्रृंखला किसकी है? कृष्ण खन्ना की है, 123 में ए। उसके बाद में फिर 124 पे चलते हैं। In the Madhubani painting the term Kohbar, Kohbar जो टर्म होता है वो क्या है? देखिए कोहबर कंडीशन आपको बता देता हूँ, कोहबर क्या होता है। कोहबर जो होता है वो शादी कक्ष होता है। क्या होता है? शादी कक्ष। मैं आपको बता देता हूँ शादी कक्ष जो दूल्हा दुल्हन होती है उसके लिए वो जो रूम डेकोर किया जाता है उसके अंदर ब्राइड और ग्रूम की जो पेंटिंग बनाई जाती है लाइक लोक कला के रूप में, वो कोहबर है। वर वधु का कक्ष, शादी का जो कक्ष है उसको बोलते हैं कोहबर। तो मधुबनी के अंदर कोहबर है तो मधुबनी वाली पेंटिंग कहाँ पे बनेगी? कोहबर कहाँ बनता है? दीवार पे बनता है। कहाँ पे बनता है? दीवार पे बनता है, the walls. तो ये हो जाएगा सी आपका, याद रखना कोहबर के बारे में, ठीक है। 124 के बाद में चलते हैं हम 100, ये हो गया आपका हिंदी में, यहाँ पे देख लीजिए दीवारों पे जिसने डी किया उसका सही है। कौन सा? 124 में डी, कोहबर शब्द ये रहा मधुबनी चित्रों में, कोहबर दीवारों पे बनाया जाता है, वर वधु का कक्ष होता है ये शादी कक्ष। इसके बाद में 125 पे चलते हैं। 125 की बात करें तो 125 है उत्कीर्णन और ड्राई पॉइंट के बीच का अंतर यह है कि उत्कीर्णन में धातु को वास्तव में रेखाओं से खोजा जाता है और प्लेट की सतह पर किसी भी वर्ग को छपाई से पहले हटा दिया जाता है। बिल्कुल सही। यदि वर्ग को कलाकार द्वारा घिसा स्क्रिप्ट किया जाता है, ड्राई पॉइंट में निकासी अलग करना बहुत मुश्किल हो जाता है। इसमें बी सही है। कौन सा सही है? बी। बी नंबर ऑप्शन जिसने किया उसका सही है। बाकी इसको सस्पेंस में रख लेते हैं। आर सेट की जो ऑफिशियल आंसर की आती है उसके ऊपर मैं छोड़ देता हूँ इस क्वेश्चन को, बाकी मैंने आपको बी बताया तो एक बार के लिए बी मानेंगे, ठीक है। 126 पे चलते हैं। कौन सा सुमेलित नहीं है? बुलंद दरवाजा अकबर, पंचमहल अकबर, फतेहपुर सीकरी में ये सारे, बीवी का मकबरा मोहम्मद आजम साहेब, बीबी का मकबरा, बीवी का मकबरा बिल्कुल भी है। दिल्ली का लाल किला अकबर नहीं यार, दिल्ली का लाल किला तो शाहजहां के द्वारा बनाया गया है, ये गलत है। डी हो जाएगा। कौन सा नंबर क्वेश्चन है ये? 126 में डी, 126 में डी नंबर ऑप्शन सही, ये डी वाला। फिर 127 पे चलते हैं। परसिस्टेंस ऑफ मेमोरी, पिघलती हुई घड़ी वगैरह, ये सालादोर डाली की पेंटिंग है। परसिस्टेंस ऑफ मेमोरी आपको पता होगा, अति यथार्थवादी पेंटिंग, अति यथार्थवादी कलाकार है। 127 में बी। 128 पे चलते हैं। इस्लामी स्थापत्य कला के प्रांगण में कुंड फुहारों तथा छोटी नलियों के रूप में जल का उपयोग किया जाता है। तो ये धार्मिक उद्देश्य है या फिर परिसर को ठंडा करने के लिए है या फिर सजावटी? ये देखिए दोस्तों, इसका क्वेश्चन का मुझे आइडिया नहीं हुआ है अभी तक, ये क्वेश्चन सस्पेंस में ही है, इसका आंसर मैं नहीं बता रहा, ठीक है। 128 का क्वेश्चन नंबर मैंने एक ही छोड़ा है आपके लिए, तो अगर किसी को ऑलरेडी अगर पता है, ऑथेंटिक पता होना चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, ठीक है। 128 नंबर क्वेश्चन के आगे लिखना है आपको, 128 नंबर क्वेश्चन, फिर आगे लिखना है आपको परिसर को ठंडा करने के लिए सजावटी उद्देश्य या उपरोक्त सभी या धार्मिक उद्देश्य, जो ऑप्शन है वो ऑप्शन पूरा लिख देना, हिंदी में लिख के आप कमेंट करो, ठीक है, जिसको आता है वो कमेंट करो। फिर 129 पे करते हैं, तीर्थंकर लॉर्ड नेमिनाथ के बारे में पूछा है कि तीर्थंकर भगवान नेमिनाथ, नेमिनाथ किस प्रतीक के रूप में, नेमिनाथ शंख के रूप में है। ये बाईसवां तीर्थंकर है। कौन सा है दोस्तों? ये बाईसवां तीर्थंकर है नेमिनाथ। और इसका रंग जो होता है वो होता है काला। कैसा रंग होता है इनका? प्रतीक रंग कौन सा है इनका? काला है। और वह कौन सा है? क्या प्रतीक? शंख है। अच्छा, ये बाईसवां है। कुल तीर्थंकर होते हैं जैन तीर्थंकर चौबीस, जिसमें तेईसवां है पार्श्वनाथ जिसका प्रतीक है सांप, रंग होता है हरा। चौबीसवां होता है महावीर, लास्ट और अंतिम महावीर, जिसका प्रतीक होता है सिंह यानी कि शेर, और रंग होता है स्वर्ण। और ये कौन सा है? ये बाईसवां है। उसके बाद में फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। 130, 130 में दिया गया है भविष्य बुद्ध। तो आपको पता है अजंता गुफा के बारे में ये बातें चलती है, मैत्रेय बुद्ध, यो मैत्रेय बुद्ध यानी कि भविष्य में अवतरित होने वाला बुद्ध, ठीक है। अजंता के नामकरण हुआ था उसके अंदर डिस्कस करते हैं तब ये पता चलता है अजिष्ठा अजंता कैसे नाम पड़ा था। तो मैत्रेय बुद्ध मतलब भविष्य में अवतरित होने वाला बुद्ध। तो 130 में सी। 131 पे चलते हैं। एडगर एडवर्ड देगा, देगा की कृति है लिटिल डांसर और विद 14 किस सामग्री से बनी है? तो ये कांस्य धातु में बताते हैं, केवल धातु नहीं है, लकड़ी के आधार पर मिट्टी धातु को जवान रंग पेंटिंग ये वगैरह लगी है। तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन सा सही होगा? सी। 131 में सी। आपको मैं दिखा देता हूँ ये मूर्ति कौन सी है। ये वाली मूर्ति है, आपको नजर आ रही होगी, ये वाली, ध्यान से देख लीजिए, ये वाली, ठीक है। तो ये कांस्य धातु की बताते हैं। Little dancer 14 year old 14 year इस तरीके से है। बैलेरीना इसको बोलते हैं, नर्तकी है ये, बैलेरीना भी इसका टाइटल है, जो एडगर देगा के द्वारा बनाई गई मूर्ति है। तो इसमें कौन सा हो जाएगा? सी वाला ऑप्शन सही। इसके बाद में 132 पे चलते हैं। 132 में निम्नलिखित में से कौन से सम्मिलित नहीं है? पोल सेजान लार्ज लार्ज बाथर्स बिल्कुल सही है, हेनरी the dream सही है, Van Gogh the night cafe बिल्कुल सही है। Van Gogh the night cafe किसकी पेंटिंग है? वान गोग की। द ड्रीम हेनरी रूसो है, Paul Cezanne the large bathers है, William Turner hey when, William Turner नहीं है दोस्तों, ये किसकी पेंटिंग है? हे वेन, ये जॉन कांस्टेबल की पेंटिंग है। किसकी पेंटिंग है? जॉन कांस्टेबल की। हे वेन भूसा गाड़ी, भूसा गाड़ी जॉन कांस्टेबल किसकी है? भूसा गाड़ी। हे वेन यानी कि जॉन कांस्टेबल, हे वेन भूसा गाड़ी जॉन कांस्टेबल की पेंटिंग है ये, ठीक है, जॉन कांस्टेबल की पेंटिंग। उसके बाद फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, डी वाला इसमें हो जाएगा। 133 क्वेश्चन है कि उस मंदिर की पहचान करनी है जो गज पृष्ठाकार योजना में समाप्त होता है। 133 आई हॉल का दुर्गा मंदिर, मंदिर संख्या सत्रह सांची मालगेटी शिवालय बादामी। तो इसमें आई हॉल का जो दुर्गा मंदिर है दोस्तों ये वाला है गज पृष्ठाकार योजना में। 133 में ए है, ये इस योजना में है। समाप्त होता है इस तरीके से, अगर इन्होंने ये बात कही है, कुछ कंफ्यूजन डाल रहा है तो अभी कोई आइडिया नहीं है। बाकी इसमें ए वाला आप सही कर दीजिए, बाकी ऑथेंटिक आंसर की आती है तो बाद में देखेंगे इसमें, ठीक है, कौन सा सही मानते हैं। 133 में ए। इसके बाद में गज पृष्ठाकार वो योजना बता देता हूँ दोस्तों, वो होती है कि सामने से स्क्वायर दिखता है, पीछे की साइड राउंड होती है। सामने ऐसे होता है स्क्वायर में और पीछे की साइड होती है, साइड जो होती है ना वो होती है राउंड। ये होती है गज पृष्ठाकार योजना, सामने से फ्लैट पीछे से राउंड, ये गज पृष्ठाकार योजना होती है। यहाँ पे बीच में गर्भगृह है, ये मंदिर ऐसे होता है, तो ये गज पृष्ठाकार योजना होती है। ऐसा ही है आई हॉल में जो बना हुआ दुर्गा मंदिर। 134 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। उस कलाकार को चुनना है जो हेम्प और सीसल रस्सियों के साथ, रस्सी डोरी हेम्प सूतली ये काम में करती थी, मृणालिनी मुखर्जी है वो। 134 में सी, 134 में सी, 135 पे चलते हैं। 135 में भी सी है, एक और दो दोनों सही वाला ही करना है आपको, क्योंकि गिबर्तीपुर और साइको में से एक डोनाटेलो मानव शरीर का व्यापक संरचना के रूप में मानते हैं, बिल्कुल सही है। डोनाटेलो ने पॉपुलर लक, लड़, लकड़ी सॉरी पॉपुलर की लकड़ी में मेरी मैडलिन की एक शक्तिशाली मूर्ति को उकेरा और उस पर चित्रित किया और फिर उस पर सोने की पानी भी चढ़ाया है दोस्तों। ये मूर्ति मैं आपको दिखा देता हूँ, डोनाटेलो ने डोनाटेलो ने काम किया है। ये मूर्ति आप देख पा रहे होगे, ये मूर्ति है पॉपुलर की लकड़ी की बनी, इसके ऊपर सोने का पानी बाद में चढ़ा दिया गया है, जो डोनाटेलो के द्वारा बनाई गई मूर्ति है मेरी मैडलिन की। ये मेरी मैडलिन है, इनकी कृति है ये बनाई हुई, ठीक है। यहाँ से पूरी देख लीजिए आप एक साथ ये वाली, ठीक है दोस्तों। तो इसमें कौन सा हो जाएगा आपका, ये सी वाला सही हो जाएगा। कथन एक, एक और दो दोनों सही है। कौन सा नंबर क्वेश्चन है ये, 135 में सी, 135 में सी। इसके बाद 136 पे चलते हैं। धमेक स्तूप कहाँ पे है? ये धमेक स्तूप सारनाथ, उत्तर प्रदेश सारनाथ में है। 136 में एक, 137 पे चलते हैं। सायाना के बारे में पूछा है, भारतीय प्रतिमा विज्ञान में आइकोनोग्राफी सायाना शब्द संदर्भित किससे संदर्भित है? 137 सयाना मतलब शयन मुद्रा, सयाना का मतलब है शयन, शयन मुद्रा। शयन मुद्रा में विष्णु भगवान है तो लेटते हुए आराम करते हुए दिखाए गए हैं शयाना मुद्रा, वही तो है। थोड़ा सा ये शब्द में फंसा लिया इन्होंने, शयन लिख देते तो आप सब कर देते, इन्होंने सायाना लिख दिया तो कंफ्यूजन में नहीं जाना है। शयन मुद्रा है, लेटी हुई सोई हुई, ठीक है, ए नंबर ऑप्शन सही। 138 में चलते हैं। कलावाद को सही कालक्रम में लगाना है भाई, कला कालक्रम में लगाने वाले दो क्वेश्चन आ गए हैं, इन आर्ट मूवमेंट को कालक्रम में लगाना है।
ठीक है, तो इसमें क्वेश्चन देखिए एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन, इसमें क्या है। अब इसमें से देखिए, इसमें सबसे पहले कौन सा आएगा, दादावाद पहले आएगा, नवदादावाद बाद में आएगा, क्योंकि प्रभाववाद पहले है, फिर नव प्रभाववाद, फिर उत्तर प्रभाववाद। उसी बात उसी तरीके से पहले दादावाद फिर बाद में आएगा नवदादावाद। अच्छा, पहले चार होगा फिर दो होगा, इसमें पहले चार इसमें दो है, ठीक है, इसमें पहले चार फिर दो फिर ठीक है, इसमें पहले चार फिर दो, इसमें पहले चार फिर दो, चारों के चारों ठीक आ रहे हैं, ठीक है, ऑप्शन ये ठीक आ रहे हैं। अच्छा, अब देखिए आपको इसका क्रम के बारे में पता होगा कि सबसे पहले कौन सा होता है। अगर हम आधुनिक जो कला पढ़ते हैं उसके अंदर सबसे पहले आता है नवशास्त्रीयवाद। कौन सा होता है? नवशास्त्रीयवाद, जो इसमें नहीं दिया हुआ। नवशास्त्रीयवाद इंग्लिश में साथ में देख लेते हैं, नियो क्लासिसिज्म, ठीक है। नवशास्त्रीयवाद के बाद में फिर आता है रोमांसवाद, रोमांटिसिज्म, जो इसके अंदर नहीं दिया गया। उसके बाद में फिर है रियलिज्म, यथार्थवाद, जो भी इसके अंदर नहीं है। फिर आता है बारबिजन आर्टिस्ट ग्रुप आता है। फिर आता है इंप्रेशनिज्म यानी कि प्रभाववाद, जो इसके अंदर नहीं दिया गया। फिर नव प्रभाववाद है, फिर उत्तर प्रभाववाद है। उसके बाद में आता है फाववाद, बिल्कुल फाववाद दिया गया है। तो इसका मतलब सबसे पहले एक नंबर तीन नंबर ऑप्शन को रखेंगे, ठीक है। फाववाद सबसे पहले ये हो गया एक नंबर अपना फाववाद। फिर आता है गणवाद, जो इसके अंदर नहीं है। गणवाद के बाद में आता है अभिव्यंजनावाद, जो इसके अंदर नहीं है। अभिव्यंजनावाद के बाद में आता है भविष्यवाद, फिर आता है भंवरवाद, फिर सुरीलवाद, फिर किरणवाद, फिर सर्वोच्चवाद, फिर आता है रचनावाद। तो इसके मतलब इसके बाद में जो क्रम में आ रहा है दो नंबर आ रहा है आपका ये तीन और एक, पहले तीन नंबर ऑप्शन फिर एक नंबर ऑप्शन, पहले तीन फिर एक किसी में नहीं है दोस्तों। तो ये क्वेश्चन भी आपका क्या हो जाता है, गलत हो जाता है, ठीक है। बाकी देखते हैं आरपीएससी क्या मानता है, मेरे ख्याल से ये गलत क्वेश्चन है, ठीक है। आपके दो क्वेश्चन गलत आ गए हैं, एक तो कौन सा है 138 वाला, ये वाला क्वेश्चन 138 नंबर गलत है। एक और क्वेश्चन पीछे आया था वो कौन सा था, 87 नंबर क्वेश्चन, ये दो गलत आ गए आपके। ये वाला भी गलत माना है मैंने और ये वाला भी गलत माना है, बाकी आंसर क्या आ जाएगी तब पता चल जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद में नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ये क्वेश्चन ही गलत है, इसका आपको मार्क काउंट नहीं करना है। 139 पे चलते हैं कि सभी कथनों को चयन करना, इसमें कौन सा है, पेस्टल रंगीन चाक का एक रूप है जिसे गोंद रस्सी अरबिक मिलाकर के बेलनाकार ट्यूब में घुमाया जाता है, बेलनाकार ट्यूब बना ली जाती है, बिल्कुल सही बात है। पंद्रहवीं शताब्दी के अंत में लियोनार्डो पेस्टल के साथ काम किया, लेकिन सोलहवीं शताब्दी के बीच कलाकारों ने उन्होंने लोकप्रियता मिली, बिल्कुल सही बात है। महान पेस्टल चित्रकारों में एक, ये सारे ही सही है दोस्तों, सभी कथन सही है। 139 में डी। 140 पे चलते हैं। The word Jain is derived from Jina और जैना, यानी जैन शब्द की उत्पत्ति जीन या जैन से हुई है, जिसका अर्थ क्या है, विजेता है। क्या है, जीत प्राप्त करना, जीत प्राप्त करना, जीतना, विजेता, इसका अर्थ निकलता है दोस्तों। तो ए नंबर ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, सही हो जाएगा। 140 में ए। 141 देख लेते हैं। The sleeping Gypsy किसकी कृति है, हेनरी रूसो की कृति है। किसकी कृति है, पेंटिंग है ये हेनरी रूसो की।
इसके बाद में 142 बीवी दोषी द्वारा रचित कार्यों को चुनना है आपको। बीवी दोषी क्या है? ये एक आर्किटेक्चर है। कौन है? आर्किटेक्चर। बीवी दोषी का पूरा नाम है बालकृष्ण विठल दास दोषी। बालकृष्ण विठल दास दोषी, बालकृष्ण विठल दास दोषी इनका पूरा नाम है। तो इसके अंदर अगर बात करें, इसके अंदर क्या है, तीन ऑप्शन है। टैगोर हॉल अहमदाबाद ये इसके द्वारा बनाया गया है, अरण्य लो कास्ट हाउसिंग इंदौर वाला भी बनाया है, एलआईसी हाउसिंग अहमदाबाद वाला भी बनाया है। तो इसमें डी वाला ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। एक दो तीन, ये तीनों के तीनों इसने बनाए हैं, तीनों के तीनों ही बनाए हैं, ठीक है। फिर 143 पे चलते हैं, एक सौ तिरालीस, one four three, one four three में है कांट, एक बिना चिपचिपाहट वाली कार्बन पेंसिल कॉन्टे, कॉन्ट, कांट इंग्लिश में देखिए ये वाला, ये वाला, ठीक है, बिना चिपचिपाहट वाली एक कार्बन पेंसिल होती है, बिल्कुल होती है। क्रेयॉन क्या होता है? खड़िया, मोम में मिश्रित पाउडर पिगमेंट, मोम नहीं मिला होता, क्रेयॉन खड़िया सूखा चौक, ये वाला गलत है। बी वाला जिसने बी किया उसका सही है। एक सौ तिरालीस में बी, कौन सा बी? एक सौ तिरालीस के बाद में एक सौ चौवालीस गलत की पहचान करनी है। अकबर ने तस्वीर खाना नामक औपचारिक कलात्मक स्टूडियो की स्थापना करवाई थी, बिल्कुल करवाई थी। अकबर के काल में चित्रों की परिभाषित विशेषता तीन आयामी आकृतियों का उपयोग और पूर्वाभास निरंतर उपयोग है, बिल्कुल है। मीर सैयद अली और अब्दुल समद मुगल दरबार के चित्रकारी थे, बिल्कुल है। पांडुलिपि रजमनामा रामायण की कहानी है, नहीं, रजमनामा तो महाभारत की कहानी है, ठीक है। तो डी वाला ऑप्शन जिसने किया उसका सही है। एक सौ चौवालीस में डी। एक सौ पैंतालीस में ग्रुप एट किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो ग्रुप एट जो है वो जगमोहन चोपड़ा के द्वारा स्थापित किया गया था। किसके द्वारा? जगमोहन चोपड़ा। जिसने ए किया उसका सही है। 145 पे ए, 145 में ए सही है। 146 पे चलते हैं, गलत की परिभाषा की पहचान करनी है। नागर स्कूल भारत के उत्तरी भारत में विकसित मंदिर वास्तुकला, बिल्कुल सही बात है। हाँ, एक चीज़ और थोड़ा सा मैं बता देता हूँ, ये ग्रुप जो है ना ग्रुप एट, ये कब बना था ये भी आप देख लीजिए। ये ग्रुप बना था 1968 में। कब बना था? 1968 में बना था, जगमोहन चोपड़ा के द्वारा बनाया गया है, ठीक है। अब 146, 146 में आपका यहाँ पे देखिए, ठीक है, नागर स्कूल सही है। फिर हिरण स्कूल की बात कर लेते हैं। यात्रियों के लिए लाइट हाउस प्रकाश स्तंभ है, बिल्कुल सही बात है। पच्चीसी कोर्ट है ना, वो निजी दर्शकों का हॉल होता है, बिल्कुल सही बात है। और ये ओडिसी स्कूल ये गलत है, कलिंग साम्राज्य ये नागर शैली ही होती है। आपको मैं इसकी फोटोज दिखा देता हूँ। इस फोटो में आप देख पा रहे होगे यही है वो हिरण मीनार जो फतेहपुर सीकरी में है, अकबर के द्वारा बनाई गई हिरण मीनार, ठीक है। ये हिरण मीनार है, इसका फोटो यहाँ पे देख लीजिए आप, ये वाली, ठीक है, हिरण मीनार लाइट हाउस जिसकी संज्ञा दी गई है, लाइट हाउस।
हिरण मीनार। इसके बाद में ये वाली है पच्चीसी कोर्ट, दीवाने खास दीवाने आम, दीवाने खास है ना ये वाला, वही है पच्चीसी कोर्ट, ठीक है। ये क्या है, पच्चीसी कोर्ट है। ये बंद है, गुप्त है, इसके दरवाजे बंद कर लिए, निजी बैठक होती है इसमें, दरवाजे बंद कर लेते हैं, अंदर बातें करते हैं, किसी को पता नहीं चलता। और वो जो ओपन वाली होती है ना, वो दीवाने आम, वो अलग होती है, जो ओपन होती है, सबके सामने बैठक होती है वो, ये बंद बैठक होती है, ठीक है। इसको पच्चीसी कोर्ट बोलते हैं। तो इसमें आपका गलत कौन सा हो जाएगा, ओडिसी स्कूल बी वाला, ठीक है, एक सौ छियालीस में बी। वन फोर्टी सेवन पे चलते हैं। इसमें क्या है, गांधार एक उत्पन्न म्यूटेशन की शुरुआत कर रहा था, उत्परिवर्तन की शुरुआत कर रहा था, जो अत्यंत हीनयान के अपने सरल मठवासी रूप को महायान में बदल रहा था। बिल्कुल सही है, महानवाद की ओर ले जाएगा, महायान की ओर, बिल्कुल सही, ए नंबर ऑप्शन सही बोल रहा है। फिर बी नंबर क्या बोल रहा है, गांधार की मूर्तियों में यूनानीकृत रोमन शैली कल्पना, तो इसके अंदर कौन सा हो जाएगा, कथन एक और दो दोनों सही है, तो इसके अंदर आपका बी नंबर ऑप्शन जो है वो सही है। 147 में बी। 148 पे चलते हैं। उस मूर्तिकार की पहचान कीजिए जो मोबाइल मूर्तियां, मोबाइल मोबाइल स्कल्पचर बनाता है, वो है अलेक्जेंडर काल्डर। कौन है, Alexander Calder. A number option सही है 148 में ए। उसके बाद में चलते हैं 149 पे। कला के काम के सार का वर्णन करने के लिए सिग्निफिकेंट फॉर्म शब्द किसने दिया था? सिग्निफिकेंट फॉर्म जो है वो क्लाइव बेल का दिया हुआ है। किसका दिया हुआ है? क्लाइव बेल का। 149 में ए जिसने किया उसका सही है। फिर उसके बाद में चलते हैं 150 पे। पेग ग्रुप, पीएजी ग्रुप मतलब पेग ग्रुप, पीएजी मतलब पेग, ये देखिए पेग ग्रुप मुंबई वाला जो है वन फोर, नाइनटीन फोर्टी सेवन में जो बना था, उन्नीस सौ सैंतालीस में जो बना था पेग ग्रुप, उसके अंदर संस्थापक और सबसे मुखर सदस्य कौन थे? तो वो थे सूजा। कौन थे? Francis Newton Souza, F N Souza, Francis Newton Souza थे। तो ये हो गए आपके दोस्तों 150 क्वेश्चन कंप्लीट, यानी कि आपके इसमें कुल कितने क्वेश्चन हो गए, 100 क्वेश्चन। तो ये आपके विजुअल आर्ट के हैं, जितने भी क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं आप हमें कमेंट करके बता सकते हो कि 100 में से आपके कितने क्वेश्चन सही जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये इस प्रकार से हमने पेपर सॉल्व कर लिया। बाकी ऑथेंटिक आंसर की और बाद में आ जाएगी। बाकी मैंने आपको 100% ट्रू बताने की कोशिश की है, जिसके अंदर हो सकता है इसमें से एक दो क्वेश्चन ही हो सकते हैं ऊपर नीचे, बाकी नहीं है। बाकी सारे के सारे मैंने ऑथेंटिक तरीके से सर्च करके ही आपको बताए हैं। ठीक है, तो ये राजस्थान सेट की आपकी आंसर की है। आशा करता हूँ कि आप सभी जितने वीडियोस देख रहे हैं आपके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सही हों और आप जो हैं वो सेट क्वालिफाई हों, ताकि आप असिस्टेंट प्रोफेसर के एग्ज़ाम देने के लिए आप क्वालिफाइड हो जाएँ। ठीक है दोस्तों, तो इसी के साथ में इतना ही। सभी को धन्यवाद। और कमेंट करके जो भी आपकी क्वेरीज है आप हमें बता सकते हैं, और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर देना जो जिन्होंने सेट का एग्ज़ाम दिया है।